Hello friends, welcome to my channel. And आज मैं आपको बताने जा रही हूँ घर पे ही कैसे हम घी निकाल सकते हैं। जो घर पे हम मलाई जमाते हैं, मलाई को इकट्ठा करते हैं, उसी से हम आज घर पर घी बनाएंगे। ये मैंने मलाई हर रोज़ की इकट्ठी करके रखी हुई है, फ्रीजर में इसको स्टोर करके रखा था। ये सेवन डेज़ का मलाई है। मलाई को हमने एक बड़े बर्तन में निकाल लेना है। मलाई को मैंने एक घंटा पहले फ्रीजर से निकाल के बाहर रख दिया था। हम घी बनाने का प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। इस मलाई में से हम बटर अलग करेंगे। हमें इसको बहुत अच्छे से फेंटना है, एक ही डायरेक्शन में हमें फेंटना है। आप चाहे तो हैंड ब्लेंडर का यूज़ कर सकते हैं, पर मैं हाथों से कर रही हूँ। इसको हमें एक ही डायरेक्शन में नॉन स्टॉप फेंटना है। कंटिन्यूसली हमें इसको फेंटते रहना है। आप घर पर ही घी तैयार करेंगे तो आपको बिल्कुल फ्रेश और Pure ghee मिलेगा। 10 से 15 मिनट हमने इसको लगातार फेंटा है। अब आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं, थोड़ा क्रीमिश टाइप का हो रहा है, थोड़ा थिक हो रहा है। हम कंटिन्यू इसको फेंटते रहेंगे, एक ही डायरेक्शन में फेंटेंगे, कंटिन्यूसली फेंटते रहेंगे और इसका टेक्सचर और क्रीमिश हो जाएगा। देखिए इसका टेक्सचर चेंज हो रहा है। इस पोजीशन में मक्खन अलग होना शुरू हो जाता है। देखिए ऐसे मक्खन अलग हो जाएगा और जो दूध है वो अलग निकल जाएगा। इसको थोड़ा सा हम मिक्स और करेंगे और हम सारा मक्खन इकट्ठा कर लेंगे। मक्खन निकालने के बाद जो दूध रह जाएगा उसको हम वेस्ट नहीं करेंगे, उसको हम यूज़ करेंगे, उसका हम पनीर बनाएंगे। तो देखिए सेवन डेज़ के मलाई से हमने मक्खन भी निकाला है जिसका हम घी बनाएंगे अभी, और जो लेफ़्ट ओवर दूध है उससे हम पनीर भी बनाएंगे। देखिए मक्खन अलग हो गया है। अब हम घी बनाने का प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। कढ़ाई गरम करना है, उसमें हम ये मक्खन को डालेंगे। गैस का फ्लेम मैंने मीडियम रखा है और इसको चलाते रहना है ताकि ये नीचे से लग ना जाए। हमें कंटिन्यूसली इसको अब चलाते रहना है। शुरू शुरू में ये आपको पानी जैसा दिखेगा, घी जैसा नहीं दिखेगा, तो आपको घबराना नहीं है, आप इसको चलाते रहिए ताकि नीचे से जल ना जाए। सात आठ मिनट में आपको दिखने लगेगा कि मक्खन में से घी अलग हो रहा है, तो इसको कंटिन्यूसली चलाते रहिए, इसको छोड़ना नहीं है। देखिए हमें अब इसमें से थोड़ा-थोड़ा घी नज़र आ रहा है, इसको हम चलाते रहेंगे। थोड़ी देर और इसको हम बॉईल करेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। अब अगर आपको मावा निकालना है तो हम ज़्यादा नहीं पकाएंगे इसको, हम इस स्टेज पर इसको बंद कर देंगे और इसको छान लीजिए तो आपका मावा अलग हो जाएगा। बट मुझे मावा नहीं चाहिए तो मैं इसको थोड़ा और पकाऊंगी, इसको और थोड़ा पकाएंगे। ये करेक्ट टाइम है जब आपको मावा अलग निकालना है, तो इस टाइम पे आप गैस बंद कीजिए और इसको छान लीजिए।
हम इसको थोड़ा और पकाएंगे। देखिए हमारा घी अब ऊपर आ गया है, हमारा घी रेडी है। घी को हम ट्रांसफ़र करेंगे अब कंटेनर में। जिस भी कंटेनर में आप घी को ट्रांसफ़र करेंगे वो साफ़ और सूखा होना चाहिए। मैं स्टील के कंटेनर में इसको छान ले रही हूँ। हमारा घी रेडी है। देखिए सेवन डेज़ की मलाई से घी हमारा तैयार है। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। प्योर घी आप घर पर ही बनाइए। आपको अगर मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही है तो प्लीज़ मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड एंड फैमिलीज़ के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।